आप सुनने जा रहे हैं ब्रिटेन की एक लोक कथा मेहनती लड़की। इंग्लैंड के एक गाँव में मार्शल नामक फलों का एक व्यापारी रहता था। उसका व्यापार बहुत ही अच्छा था। मार्शल का बेटा थॉमस पढ़ लिख कर अपने पिता के व्यवसाय में हाथ बटाने लगा था। वह खूब मेहनती और होशियार था। पिता को अपने पुत्र की काबिलियत पर गर्व था। मार्शल की इच्छा थी कि उसके बेटे के लिए एक ऐसी लड़की मिले जो खूब मेहनती हो और उसे काम करने में आलस्य न आता हो। मार्शल का यह मानना था कि ऐसी लड़की उसके बेटे और उसके घर का ध्यान बहुत अच्छी तरह से रख सकेगी। परंतु समस्या यह थी कि ऐसी लड़की को कहाँ से ढूंढ कर लाया जाए। वह किसी दूसरे के बताने पर यकीन नहीं करना चाहता था। मार्शल ने मन ही मन में एक योजना बनाई। उसने एक रेहड़ी पर ढेर सारे फल रखे और उससे लेकर स्वयं एक मोहल्ले में चला गया। वहाँ जाकर मार्शल ने आवाज़ लगाई, ले लो ले लो, धूल मिट्टी के बदले संतरे ले लो, सेब ले लो, केले ले लो ले लो ले लो, बिन पैसों के ले लो। वह जिधर से निकलता, वहीं स्त्रियाँ घरों से बाहर निकलकर उसे देखने लगती कि कौन मूर्ख है जो बिना पैसों के फल बेच रहा है। अनेक स्त्रियाँ आपस में खुसुर फुसुर करने लगी कि शायद ये लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है, हो सकता है कि इसका कोई और मकसद हो। उन स्त्रियों ने आपस में यह तय किया कि उनमें से एक को जाकर उस फल वाले को आजमाना चाहिए। एक स्त्री ने फल वाले के पास जाकर पूछा, भाई, ये धूल मिट्टी का क्या चक्कर है? कितनी धूल मिट्टी के कितने फल दोगे? मार्शल बोला, तुम जितनी ज़्यादा धूल मिट्टी लाओगी उतने ही ज़्यादा फल ले सकती हो। स्त्री को यकीन नहीं हुआ। वह फल वालों को रुकने के लिए कहकर अपने घर में चली गई। उसने जल्दी जल्दी झाड़ू लगाई, कोनों से मिट्टी निकाली और फल वाले के पास पहुँच गई। फल वाले ने उसे ढेर सारे फल दे दिए। अन्य स्त्रियों ने देखा तो उनमें फल लेने की होड़ मच गई। सभी स्त्रियाँ अपने अपने घरों में झाड़ू लगाने लगी। खूब धूल मिट्टी उड़ने लगी। कोई थैला भरकर मिट्टी लेकर पहुँचती तो कोई बोरा भरकर। सभी स्त्रियाँ व लड़कियाँ खुश थी कि कोई बेवकूफ़ उन्हें धूल के बदले मुफ़्त में फल दे रहा था। तभी एक लड़की फल वाले के पास पहुँची। फल वाले ने देखा कि वह खाली हाथ आई है तो उसने पूछा, क्या तुम्हें फल नहीं चाहिए? उस लड़की ने सकुचाते हुए अपने हाथ में एक रुमाल निकाला जिसमें मुश्किल से दो चुटकी धूल थी। वह बोली, श्रीमान जी, क्या इतनी धूल में आप कोई मुझे फल दे सकते हैं?
मार्शल बोला, हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम जो चाहो वह फल ले सकती हो, पर यह बताओ कि तुम्हारे घर में सिर्फ इतनी सी धूल निकली? लड़की शर्माते हुए बोली, दरअसल मेरे घर में तो बिल्कुल भी धूल नहीं थी। पड़ोस की आंटी ने मुझसे अपने घर की धूल इकट्ठी करने को कहा था ताकि मैं उनके लिए यदि कोई फल मिल जाए तो ले लूं। आप इतनी धूल के कितने फल दे सकेंगे वह दे दीजिए। मार्शल ने उस लड़की से कहा, ये सारे फल तुम ले जा सकती हो। मैं तुम्हारे पिता से मिलकर तुम्हारा हाथ मांगना चाहता हूँ। मैं तुम्हें अपनी बहू बनाना चाहता हूँ। लड़की ने अपने घर की ओर इशारा किया और शर्माती हुई घर में घुस गई। मार्शल ने उस लड़की को अपनी बहू के रूप में स्वीकार कर लिया। इतने बड़े व्यापारी के घर में रिश्ता तय करके लड़की का पिता बहुत खुश हुआ। इधर मार्शल भी बहुत खुश था कि उसे इतनी मेहनती और होशियार लड़की बहू के रूप में मिल रही थी, जिसके घर में एक चुटकी भी धूल न मिल सकी। दोस्तों, ये थी पूरी कहानी। आप सुन रहे थे ब्रिटेन की एक लोक कथा मेहनती लड़की।